इसके बाद टीम को दिखाया जाता है विन से बात करते हुए। यहाँ पर वो विन को न्यू ईयर विश कर रहा होता है। यहाँ पर विन भी उसे विश करता है और कहता है, उम्मीद करता हूँ कि अगले साल हम दोनों साथ में न्यू ईयर सेलिब्रेट करेंगे। यहाँ पर टीम कहता है हाँ। टीम वहाँ से एक लेडी को जाते हुए देखता है तो विन से कहने लगता है, मैं तुमसे बाद में बात करूँगा, और फ़ोन कट कर देता है। और उसके बाद टीम उन लेडी से जाके बात करने लगता है। यहाँ पर वो लेडी कहने लगती है टीम से, तुम न्यू ईयर सेलिब्रेट करने के लिए घर वापस आए हो? यहाँ पर टीम कहता है हाँ। वो लेडी टीम से पूछती है कि तुम कौन से ईयर के स्टूडेंट हो? विन कहता है मैं फर्स्ट ईयर में हूँ। तो यहाँ पे वो लेडी थोड़ा सैड हो जाती है और कहने लगती है, अगर मेरा बेटा टोन होता तो शायद वो थर्ड ईयर में होता, क्योंकि वो तुमसे दो साल बड़ा था ना टीम। यहाँ पे टीम कहता है हाँ। टीम भी यहाँ पे काफ़ी सैड हो जाता है। उसके बाद वो लेडी यहाँ पे टीम को गुड लक बोल के वहाँ से चली जाती है, लेकिन यहाँ पे टीम बहुत ज़्यादा सैड होता है। इसके बाद रात को दिखाया जाता है जब टीम के पेरेंट्स बेड पर सोने जा रहे होते हैं तो टीम भी उनके बीच में आके लेट जाता है। यहाँ पर उसके डैड कहते हैं तो सच में ये हमारे साथ सोने वाला है? उसकी मॉम कहती है ऑफ कोर्स, इसलिए तो ये यहाँ पे आ गया है। यहाँ पर वो लोग हंसी मजाक कर रहे होते हैं जैसे कि एक हैप्पी फैमिली करती है। यहाँ पर टीम अपनी मॉम से कहने लगता है, मॉम मुझे आंटी टा मिली थी। तो उसकी मॉम बोलती है उन्होंने तुमसे क्या कहा? टीम कहता है उन्होंने कुछ नहीं कहा, बस वो मुझसे पूछ रही थी कि मैं कौन सी ईयर में हूँ, और फिर मुझसे कहा अगर आज उनका बेटा ज़िंदा होता तो वो थर्ड ईयर में होता, और वो काफ़ी सैड लग रही थी। यहाँ पे उसकी मॉम कहती है हाँ वो बहुत सैड रहती है और किसी से ज़्यादा बात भी नहीं करती। यहाँ पर उसकी मॉम कहने लगती है तुम इनके बारे में इतना मत सोचो, माना कि तुमसे गलती हुई है और तुम्हें और लोग माफ़ नहीं कर रहे हैं, बट बेटा तुम्हें खुद को माफ़ करना आना चाहिए और लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए। यहाँ पर टीम के डैड भी उससे कहते हैं ये सारी बातें छोड़ो, जल्दी से सो जाओ ताकि मॉर्निंग में जब तुम उठो तो मैं तुम्हारे लिए बहुत यमी सा खाना बना सकूँ। यहाँ पर टीम भी कहने लगता है ऑफकोर्स डैड, मैं कल सारा खाना फिनिश कर लूँगा। यहाँ पर फिर उसकी मॉम उसे सोने के लिए बोलती है, लेकिन टीम को यहाँ पे नींद नहीं आती और वो पूरी रात ऐसे ही सोचता रहता है। इसके बाद मॉर्निंग में दिखाया जाता है टीम को, जो कि पहुंच जाता है ग्रेवयार्ड। यहाँ पर वो टॉन की ग्रेव के सामने बैठ जाता है और उसे क्लीन करते हुए कहने लगता है, पीटॉन आप कभी ओल्ड नहीं होने वाले। यहाँ पर वो अपने पॉकेट से वही स्विमिंग में जीता हुआ गोल्ड मेडल निकालता है और दिखाने लगता है पीटॉन को। और यहाँ पर वो पीटॉन से पूछता है आपको ये कैसा लगा, आपको ये पसंद आया, ये मैं आपके लिए ही लाया हूँ। ऐसा बोलते हुए यहाँ पे वो इमोशनल होने लगता है और कहता है पीटॉन मैं आपको बहुत मिस करता हूँ, क्या आपने मुझे माफ़ कर दिया है, क्या आप अब भी मुझसे नाराज़ हैं? ऐसे कहते हुए यहाँ पर उसकी आंखों से आंसू आने लगते हैं।
वहाँ पर वो उनसे माफ़ी मांगता है, तभी उसे लगता है कि वहाँ पे कोई आ रहा है, इसलिए वो वहाँ से उठ के जाके साइड में बैठ जाता है जिससे कि उसे कोई देख ना पाए। हम देखते हैं वहाँ पे पीटॉन की मॉम आती है उसके पास। वो यहाँ पर उसकी ग्रेव को क्लीन करती है, वहाँ पे कुछ नए फ्लावर्स भी रखती है और उसका फेवरेट फूड बना के लाती है तो उसे भी रख देती है। यहाँ पर वो उसे न्यू ईयर विश करती है और कहती है मैं तुम्हें बहुत मिस करती हूँ। साथ में कहने लगती है कि कल मैं टीम से मिली थी, उसे देख के इस बार मुझे गुस्सा नहीं आया, लेकिन जब भी मैं उसे देखती हूँ तो मुझे तुम्हारी बहुत याद आती है। मुझे याद आता है वो दिन, काश उस दिन मैंने तुम्हें टीम के साथ खेलने की परमिशन ना दी होती तो आज तुम जिंदा होते। ऐसे बोल के यहाँ पे उसकी मॉम बहुत ज़्यादा रोने लगती है और कहती है मैं तुम्हें बहुत मिस करती हूँ। और इसके बाद कहती है मैं तुमसे दोबारा मिलने आऊँगी और वहाँ से चली जाती है। ये सारी बातें साइड में बैठे हुए टीम भी सुन लेता है, सो वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा रोने लगता है। टीम यहाँ पर उस मेडल को देख के बहुत ज़्यादा रोने लगता है। इसके बाद दिखाया जाता है विन को उसके घर पर। यहाँ पर उसके पास आके व्यू बैठता है और पूछने लगता है आप क्या कर रहे हैं। विन कहता है मैं टीवी देख रहा हूँ। व्यू यहाँ पर उससे टीम के बारे में पूछता है और कहता है इस बार आप उसे अपने साथ नहीं लाए। विन कहता है एक्चुअली वो अपने होम टाउन गया हुआ है। व्यू यहाँ पर पूछता है वो कब तक वापस आएंगे। विन कहता है वो कल तक वापस आ जाएगा। ऐसा बोल के यहाँ पे विन काफ़ी ध्यान से अपने सेलफोन को देखने लगता है। तो व्यू कहता है आप अपने सेलफोन को इतना ज़्यादा क्यों देख रहे हैं, क्या आप टीम के कॉल का वेट कर रहे हैं? विन उससे कहता है ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर उसके क्लोज आके बैठ जाता है व्यू और कहता है कहीं आप दोनों साथ में तो नहीं है, और हंसने लगता है। विन उसे कोई जवाब नहीं देता तो व्यू खुद ही कहता है इसका मतलब आप दोनों साथ में हैं और आपने मुझे कुछ नहीं बताया। विन यहाँ पर उसे चुप रहने के लिए बोलता है तो व्यू कहने लगता है इस तरीके से फ़ोन को मत देखिए, अगर टीम ने आपको कॉल नहीं किया है तो आप उनके पास कॉल कर लीजिए, इससे आपकी कूलनेस कम नहीं हो जाएगी बिग ब्रदर। यहाँ पर उसे विन कहता है ऐसी बात नहीं है, बस मैं उसे परेशान नहीं करना चाहता क्योंकि वो फ़िलहाल अपनी फैमिली के साथ है। तभी यहाँ पर विन देखता है कि उसके पास कॉल आ जाता है टीम का। सो यहाँ पे वो अपने सेलफोन को देख के स्माइल करने लगता है। व्यू से कहता है आप इतना स्माइल कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि टीम का कॉल आ गया है आपके पास। यहाँ पर उसे चुप रहने को बोलता है विन और उसके बाद कॉल रिसीव करता है और कहने लगता है टीम तुम कैसे हो। लेकिन दूसरी तरफ से टीम के रोने की आवाज़ सुनाई देती है विन को। विन यहाँ पे बहुत परेशान हो जाता है टीम के लिए, तो उससे कहता है दो घंटे में मैं तुम्हारे पास पहुँच रहा हूँ और वो वहाँ से जाने लगता है। व्यू पूछता है आप कहाँ पर जा रहे हैं, तो विन कहता है मैं टीम के पास जा रहा हूँ। व्यू कहता है लेकिन वो तो अपने होम टाउन में है, सो क्या आप बाइक से वहाँ तक जाने वाले हैं? उससे कुछ नहीं बोलता विन और वहाँ से निकल जाता है। हमें दिखाया जाता है टीम को, रात हो जाती है, टीम वहीं पर बैठा रहता है और बारिश भी होने लगती है वहाँ पर। वो रोते हुए यहाँ पे सॉरी कह रहा होता है टॉन से और कहता है उस दिन आपकी जगह मेरी डेथ क्यों नहीं हो गई, मुझे मरना चाहिए था, आप क्यों मर गए। मतलब बहुत ज़्यादा अपने आप को ब्लेम कर रहा होता है। दिखाया जाता है विन को जो कि बहुत ही स्पीड में अपनी बाइक को चला रहा होता है, ऊपर से बारिश भी हो रही होती है, लेकिन फिर भी वो रुकता नहीं है और पहुंच जाता है टीम के पास।
जैसे ही यहाँ पर टीम विन को देखता है तो वो रोते हुए उसे गले लगा लेता है और कहता है क्यों उनकी जगह मेरी डेथ क्यों नहीं हुई, वो क्यों चले गए मुझे छोड़ के और हम सबको छोड़ के। अगर उस दिन मेरी डेथ हो जाती तो आज सब कुछ ठीक होता, सभी हैप्पी होते। यहाँ पर उसे चुप कराने लगता है विन, कहता है ऐसी बातें मत करो, मैं हूँ तुम्हारे साथ, तुम्हारे पास हूँ मैं, तुम्हें कोई कुछ नहीं करेगा और रोना बंद करो। विन यहाँ पर कहने लगता है टीम से मेरे साथ चलो घर पे, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। यहाँ पर टीम तो बहुत ज़्यादा रोने लगता है और फिर उसे हग करता है। आगे हमें टीम को रूम में दिखाया जाता है जहाँ पर वो अपनी मॉम से फ़ोन पे बात कर रहा होता है। तभी वहाँ पर आ जाता है विन और कहने लगता है टीम से, टीम क्या तुम ठीक हो? यहाँ पर टीम सवाल करता है विन से, क्या तुम यहाँ तक बाइक पर आए हो, वो भी इतनी दूर मेरे लिए? यहाँ पर उससे कहता है विन कि तुम अपनी चिंता करो, अपने बारे में सोचो, क्या हाल बना रखा है तुमने अपना, मेरे बारे में मत सोचो। लेकिन फिर भी यहाँ पे टीम यही कहता है कि ये बहुत डेंजर था, तुम्हें इस तरीके से नहीं आना चाहिए था, आई थिंक मुझे ही तुम्हें कॉल नहीं करना चाहिए था। तो विन उसे कहता है नहीं, तुमने बिल्कुल सही किया कि मेरे पास कॉल किया, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं तुमसे कितना दूर हूँ और ना ही फ़र्क पड़ता है इस बात से कि मैंने कितना ट्रैवल किया है। बस तुम एक बात याद रखो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, हमेशा तुम्हारे पास हूँ। तो यहाँ पे टीम काफ़ी इमोशनल हो जाता है और कहने लगता है विन मैंने अपने ब्रदर को मार दिया, उनकी मौत का जिम्मेदार मैं हूँ। यहाँ पर वो ऐसे कहने लगता है तो एकदम से उसे गले लगा लेता है विन। विन यहाँ पर उससे कहता है ये सारी बातें मत करो, मैं ये सब कुछ सुनना नहीं चाहता, बस मैं इस बात को जानकर खुश हूँ कि तुम ठीक हो और बिल्कुल सेफ हो। यहाँ पर वो उसे टाइटली हग करके रखता है जिससे कि यहाँ पे काफ़ी अच्छा लगता है टीम को। सो गाइस इसी मोमेंट पे ये वाला वीडियो फिनिश हो जाता है। गाइस आगे देखते हैं कहानी में क्या होता है। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.